हाई गाल्स मैं हूँ आपका दोस्प्रेंस और आप देख रहे हैं पीप जैक्स चैनल सो आज कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा मोटिवेशनल पिक्स आप अपने पिक्स हाट में या एंड़ स्मार्टफोन में कैसे बना सकते हैं तो मैं आज आपको बताऊंग और दो तरीके सबसे पहला तरीका यह है आपके सामने इस तरीके की हम पिक एडिट करेंगे और दूसरा इस तरीके से हम एडिट करेंगे तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं पहले आपने करना क्या होगा अपने मोबैल में पिक साट को डाउनलोड करना होगा इसका लिंक का आपको डिस्क्रिप्शिन में मिल जाए अगर नहीं है आपके अपास तो इसको आपने डाउनलोड करना है डाउनलोड करने के बाद प्लस आइकोन पर आपने दाबना है और यहाँ पर आपने एडिट फोटो पर तो कोई भी एक अच्छी सी फोटो आप ले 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 आप अपने खुद की ले सकते हैं या फिर आप अगर अपना इंस्टाग्राम पर पेज बनाना चाहते हैं तो आप नोन कोपिर आइडिया कोपिरेड्ट जैसा भी आपको इस्टेबल रहे आप फोटो ले सकते हैं उसके बाद आपने करना क्या है यहाँ पे टेक्स्ट का उप्षिन है इस पर आपने क्लिक करने के बाद यहाँ पर आई लिखना ए ठीक है आई लिखे races published पर आपने क्लिक करना है और आपने हाँ पर करना क्या है इस फोटो को आपने करना है चोटा और इसको कर देना है इस तरीके से इंक्रीज बड़ा कर देना है तो इस तरीके से आपने इसको कवर करना है फोटो को पूरी को ठीक है उसके बाद आपने color में जाना है color में जाकि इसका black color choose कर देना है उसके बाद आपने यहाँ पर जाना है opacity में ठीक है opacity में जाने के बाद इसको कम कर देना है इस तरीके से आप इसको ले आएं सिच्टी-फव् our तक लें सिच्टी-फोर तक ले आने के बाद आप यहां पर अभी कोई भी आप यहां पे मॉटिवेशन ठीक है ना आप चाहें English, Hindi जैसे मरजी आपको श्टेबले वैसा आप लगा सकते हैं तो यहाँ पर इस तरीके से आगी उसके बाद आपने करना क्या है यह जो आप आइकोन देख रहे हैं इस आइकोन पर आपने क्लिक करना है आइकोन पर क्लिक करने के बद यहाँ पर जाना है आपने my fonts में my fonts में जाने के बाद यहाँ पर add fonts है Ip funds जाने के बाद यहाँ पर आपने fonts add कर लेने इस fonts का link मैं आपको description में देद का wirals sam Pe abra du opa लेना उसके लेना हम आपका यहाँ परिपर ऊपर जाने और यहाँ पर तो आपने क्याना है यह प्लस वाला आइकोन पर क्लिक करना है और यहां पर टेक्स्ट वे क्लिक करना है और यहां पर आपने अभी अपनी इंस्टाग्राम की आईडी बरनी है तो यहां पर हम इंस्टाग्राम लिखे दें अपया इंस्टाग्राम के बाद यहाँ पर आप एक डोट दें और यहाँ पर आप अपना ॐ यूट कि दे तो अगर आपने हमारे इंस्टाग्राम पर फोलो नहीं किया अभी तक फोलो करले क्योंकि वहाँ पर आपको new updates और notifications मिलती रहती हैं तो यहां पर हम बढ़ देते हैं उसके बाद आपने करना क्या है टिक पर क्लिक करना है और इसको हलका सा नीचे लेयाना है और इसको छोटा कर देना यह आपका एक तरीके से logo कह सकते हो आप या फिर डिजैन बनी चुका है ठीकर आपका mark बन देना है तेजिस तक ठीक है ऐसे ही ऊपर वाले फॉन्ट पर आप कलिक करें और इसको भी यहाँ पर क्लिक करें और थोड़ा सा उपर कर दे उसके वाद जो आपका motivation post ready है इसको थोड़ा सा उपर कर लो और इस तरीके का यह दिखेगा आप चाहे इसकी opacity जो है back वाले की कम ज जी उसके बाद आप इसको टिक पर क्लिक करें और यहाँ पर एक डाउनलोड का option है डाउनलोड पर क्लिक कर दें आपका जो यह post हो सेब हो गया तो दोस्तों यह था पहला तरीक का एक motivation post बनाने का अब बात करेंगे हम second तरीके की तो मैं इसी post को re-design करूँगा तो आपने simple से करना क्या है again टेक्स्ट पर क्लिक करना है और टेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आई लेना है आपने और टिक पर आपने यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपने थोड़ा सा इसको different करना है इसको घुमा देना है घुमाने के बाद इ है इसको इंक्रीज कर लेना है और इसको इस तरीके से आपने रखना है उसके बाद यहां पर ब्लैक कलर आपने कर देना है ब्लैक करने के बाद यहां पर एक एरेजर है इस एरेजर पर आपने क्लिक करना है और यहां पर आपने अभी एरेजर का साइज जो है वो कम करने है पह पर हलका सा फेरना है एरेज करना है कहने का मतलब यह है इस तरीके से ठीक है अब यह एरेज हो चुका है लेकिन आप घोर करेंगे इसके नीचे है ठीक है न तो आपने अभी यहां पे इसको करना क्या है इसको थोड़ा सा और बड़ा करना है इस तरीके से से यहां पर आपने लगा लेना है और अगर यहां पर थोड़ा सा रहा गया देको इसको हम थोड़ा सा और अच्छे तरीके से रेज कर लेते हैं हो गया तो आपने आपने करना क्या है इसको आप छोटा ब पेश्ट कर सकते हो डन करने के बाद आप यहां पर सेम इस तरीके से सोरी इस तरीके से आप लगा सकते हो लेकिन यहां पर आप चाहते हो कि चलो हम कोपी पेश्ट कर लेंगे वहां पर लेकिन आप चाहते हो कि यार मैंने किसी की पोस्ट देखिया उस पोस्ट जैसे मैंने कर देता हूं तो आपने करना क्या है आपने कोई पोस्ट देखी है अभी आपने एड़ पे क्लिक करना है फोटो एड़ करनी है अभी जो आपने पोस्ट देखी है ना उस पोस्ट को यहां पर एड़ करना है एक्जेम्पल के लिए मैंने एक पोस्ट देखी दी इंस्टाग्र अपनी पोस्ट के अंदर लगाना चाहता हूं तो इसको हम कर लेते हैं एक रोप इस तरीके से जो आपका अच्छे तरीके से जो है और यहां पर सेम अपने अपना टेक्स्ट पर करना है और आपना यहां पर इंस्ट्राग्राम आईडी है वह आप यहां पर फील करने के बाद सेम अगर आप पो नीचे ले आए इसको कर दें थोड़ा चूटा और यहां पर आप फॉंट्स वाला आइकोन पर क्लिक करें माई फॉंट्स पर और लाश्ट वाला फॉंट्स आप यहां पर ले ले इस तरीके से आपका मोटिवेशन पोस्ट जो है वह रेडी हो चुका है ठीक इसको आप छोटा वड़ा कर सकते हैं ठीक है और इसको आप यहाँ पे टेक पे कलिक करें और यहाँ पे एक save का option है इस पे कलिक करें और आपकी ये post जो है वो save हो चुकी है तो दूस्तो आज का वीडियो अगर आपको पसंदा है तो please वीडियो को जुरूर लाइक करना और हम फिर मिलेंगे एक न्यूए एकसेटिव वीडियो के साथ अब तक के लिए बंदे माधरम जैहिन खुदाफिस